नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, सामान्य हिंदी की जो प्रैक्टिस सेट की हम सीरीज चला रहे हैं उसका जो सेट नंबर चौदह है उसको आज हम यहाँ पे कंप्लीट करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज का जो सेट नंबर चौदह है इसमें हमने कौन-कौन से बेहतरीन प्रश्नों को सम्मिलित किया हुआ है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और इसमें आपको बताना है कि कौन सा संरचना का पर्यायवाची नहीं है, आपसे पूछा जा रहा है। तो इसमें से संरचना का पर्यायवाची कौन सा नहीं है, तो आइए देख लेते हैं। विरचित जो है आपका संरचना का पर्यायवाची है, विरचित ये संरचना का पर्यायवाची है। संगठना यह भी आपका संरचना का पर्यायवाची है। रचना विन्यास यह भी आपका संरचना का ही पर्यायवाची है। लेकिन आपका जो दिया गया है उद्भावना, यह संरचना का पर्यायवाची नहीं है। तो ऑप्शन आपका जो सी है यहाँ पे गलत हो जाएगा, यह उद्भावना का पर्यायवाची नहीं है। बाकी तीनों आपके उद्घटना, अ, अ, संरचना के पर्यायवाची हैं, तो इनको एक बार आप देख लीजिएगा। यहाँ पे कुछ लोकोक्तियाँ दी गई हैं और उनका अर्थ दिया गया, तो इसमें से आपको बताना कि किस लोकोक्ति का अर्थ यहाँ पे गलत है। तो आइए इस प्रश्न को सॉल्व कर लेते हैं। और पहली लोकोक्ति आपके सामने का अर्थ दिया गया है, आगे मतलब पहली लोकोक्ति आपके सामने है, आगे हाथ न पीछे पगहा। इसका मतलब होता है कि बंधनहीन होना। तो बंधनहीन पहला आंसर आपका बिल्कुल सही है। आगे हा, आगे हाथ न पीछे पगहा का मतलब होता है बंधनहीन। तीन तेरह होना मतलब संगठित होना बिल्कुल ही गलत है। यहाँ पे तीन तेरह होना का मतलब होता है अलग अलग होना। तो यहाँ पे ऑप्शन बी वाला जो है आपका यहाँ पे गलत दिया गया है। तो तीन तेरह होना मतलब अलग अलग हो जाना या भाग जाना, ये हो जाता है। और इसके बाद एक टकसाल के ढले सब मतलब सब एक जैसे होना, बिल्कुल सही है। तीसरा वाला, आंख के अंधे गांठ के पूरे, इसका मतलब होता है मूर्ख लेकिन धनवान। तो इसमें से आपका बी वाला जो ऑप्शन था वह सही नहीं दिया गया था। यहाँ पर तीन तेरह का मतलब होता है भाग जाना या अलग अलग होना, ये होता है तीन तेरह का मतलब। तो यहाँ पे ऑप्शन बी आपका सुमेलित नहीं था, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है। यहाँ पर वधु का सामान्य बहुवचन पूछा गया है, क्या होगा? तो वधु का बहुवचन क्या होता है? वधुएं होता है, इस प्रकार से होगा। वधु का बहुवचन आपका हो जाएगा वधुएं। तो ऑप्शन आप इसमें कौन सा दिया गया है? तो इसमें ऑप्शन आपका जो बी वाला है इस प्रकार से आपका हो जाएगा वधुएं जो है यहाँ पे, ये वाला आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। आप इसे याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है, डायरेक्टली आपसे एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जा सकता है। तो वधु का हो जाएगा इस प्रकार से वधुएं बहुवचन। अगला है, युद्ध में स्थिर रहने वाला किस समास का विग्रह पद है, आपको बताना, इंपॉर्टेंट प्रश्न है।
तो युद्ध में स्थिर रहने वाला जो है किस समास का विग्रह पद है? तो यह अलुक तत्पुरुष समास का विग्रह पद है। आप इसे याद कर लीजिएगा, यह अलुक तत्पुरुष समास का विग्रह पद है, युद्ध में स्थिर रहने वाला, यानी कि ऑप्शन आपका जो सी यहाँ पे दिया गया है बिल्कुल सही हो जाएगा, अलुक तत्पुरुष समास। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी आपका यहाँ पे बिल्कुल सही है, आप इसे नोट डाउन कर लीजिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से कौन सा उच्चवास का संधि विच्छेद है? आपको बताना है। इसमें से उच्चवास का संधि विच्छेद आपको बताना है कि कौन सा है। तो इसका उच्चवास का संधि विच्छेद हो जाएगा उत धन श्वास। इसमें से ऑप्शन आपका जो यहाँ पे दिया गया है डी वाला, उत धन श्वास जो है उच्चवास का एकदम सही संधि विच्छेद है, आप इसे याद कर लीजिएगा। इसमें कौन सी संधि हो जाएगी? तो यह आपका व्यंजन संधि का एग्जाम्पल है, तो इसे आप याद कर लीजिएगा, यह आपका व्यंजन संधि का एग्जाम्पल है उच्चवास। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। और इसके बाद आपका जो बाएं हाथ से तीर चलाता है के लिए कौन सा शब्द इस्तेमाल में लाया जाएगा, आपको बताना है कि जो बाएं हाथ से तीर चलाता है इसके लिए एक शब्द का आपको इस्तेमाल करना है। तो जो बाएं हाथ से तीर चलाता है उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं सव्यसाची। इसे आप याद कर लीजिएगा, जो बाएं हाथ से तीर चलाता है उसके लिए एक शब्द इस्तेमाल में लाया जाता है सव्यसाची। यहाँ पे साव्य की जगह सभ्य होगा, यहाँ पे सव्यसाची आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन आपका जो यहाँ पे ए दिया गया है बिल्कुल सही है। वहीं यहाँ पे आप ऑप्शन सी देख रहे हैं सहोदर। सहोदर किसके लिए इस्तेमाल में लाया जाता है? तो सहोदर जो होता है समान उदर से जन्म लेने वाले के लिए, समान उदर से जन्म लेने वाला जो होता है उसको हम सहोदर कहते हैं, जिसे भी आप याद कर लीजिएगा। वहीं यथाक्रम कहाँ पर इस्तेमाल होता है? तो क्रम के अनुसार को, क्रम के अनुसार को जो है हम यथाक्रम कहते हैं, तो इसे भी आप याद रखिए, रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, वे शब्दांश या अव्यय जो किसी शब्द के पहले लगकर उसका विशेष अर्थ प्रकट करते हैं उनको हम क्या कहते हैं? तो वे शब्द, शब्दांश या अव्यय जो किसी शब्द के आदि या प्रारंभ में जुड़कर विशेष अर्थ प्रकट करते हैं उनको हम क्या कहते हैं? तो और इसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। इस प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका जवाब आप हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि वे शब्दांश या अव्यय जो किसी शब्द के पहले लगकर उसका विशेष अर्थ प्रकट करते हैं उनको हम क्या कहते हैं। इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से चूरन शब्द का यहाँ पे तत्सम आपसे पूछा गया है, क्या होगा? <clears throat> तो चूरन शब्द का तत्सम हो जाएगा चूर्ण, यानी कि ऑप्शन आपका जो यहाँ पे सी दिया गया है चूर्ण जो है यह तत्सम हो जाएगा चूरन शब्द का। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, ऑप्शन आपका जो सी यहाँ पे दिया गया है बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है और इसके बाद जो चरित्र है, चरित्र का भी आइए यहाँ पे देख लेते हैं। चरित्र यहाँ पे तद्भव शब्द है, तो चरित्र का क्या हो जाएगा, यहाँ पे चरित्र का हो जाएगा चरित, चरित्र का यहाँ पे चरित हो जाएगा तत्सम। और उसके बाद यहाँ पे चरण का तत्सम क्या हो जाएगा, तो चरण, सॉरी यहाँ पे चरित्र और चरण ये आपके क्या है, चरित्र आपका तत्सम शब्द है, इसका तद्भव चरित हो जाएगा। चरित्र क्या है आपका, चरित्र आपका तत्सम शब्द है और इसका जो तद्भव है वो हो जाएगा आपका चरित और चरण। यहाँ पे दिया गया जो है चरण आपका तत्सम शब्द है और चरण का क्या हो जाएगा, चरण का तत्सम हो जाएगा आपका चरण। तो इसे आप याद कर लीजिएगा, यानी कि इसमें से जो ऑप्शन दिया गया है चरण का और आपका चरित्र का, ये दोनों तद्भव त, क्या है, ये दोनों तत्सम है और इनका तद्भव क्या हो जाएगा, तो चरण का तद्भव हो जाएगा चरण और चरित्र का तद्भव हो जाएगा चरित। तो इसे भी आप याद कर लीजिएगा। वहीं यहाँ पे प्रश्न की अगर हम बात करें तो प्रश्न में चूरन जो है आपका तद्भव है, चूरन क्या है, चूरन आपका तद्भव है और इसका यहाँ पे तत्सम पूछा गया है, तो इसका तत्सम आपका राइट आंसर हो जाएगा चूर्ण, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। तो इन दोनों ऑप्शन के बारे में भी मैंने जो बताया इनको भी आप याद कर लीजिएगा, एग्जाम में डायरेक्टली यहाँ से प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, अकाल का विलोम शब्द क्या है आपसे पूछा जा रहा है। तो अकाल का हो जाएगा विलोम शब्द सुकाल, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो दिया गया ऑप्शन सी वाला बिल्कुल सही है, अकाल का विलोम शब्द सुकाल हो जाएगा। मुहावरा क्या होता है, तो मुहावरा क्या होता है, तो मुहावरा क्या होता है इसके बारे में आइए देख लेते हैं। मुहावरा वाक्य खंड या वाक्यांश होता है। क्या होता है मुहावरा जो होता है या वाक्य खंड या वाक्यांश होता है, यानी कि ऑप्शन जो आपका यहाँ पे ए है बिल्कुल सही हो जाएगा। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न आपके सामने है, और लंगोटी का फाग खेलना, यहाँ पे पूछा गया है लंगोटी, लंगोटी में फाग खेलना, इस मुहावरे का अर्थ आपको बताना है। तो लंगोटी में फाग खेलना मुहावरे का अर्थ हो जाएगा दरिद्रता में भी आनंद लूटना या खुशी मनाना। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, दरिद्रता में आनंद लूटना या खुशी मनाना इसका सही अर्थ हो जाएगा। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। और तमस का यहाँ पे पर्यायवाची शब्द पूछा गया है कौन सा है, तो तमस का अंधकार हो जाएगा पर्यायवाची शब्द, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। इसमें से तमस जो है पर्यायवाची शब्द है अंधकार का, आप याद कर लीजिएगा। तमस जो है यह पर्यायवाची शब्द किसका है, तो अंधकार का है, तो ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके अलावा अंधकार के और कौन कौन से पर्यायवाची होते हैं, तो तम होता है, तिमिर होता है, अंधेरा होता है, इसे भी आप याद कर लीजिएगा। तम हो गया, तिमिर हो गया, अंधेरा हो गया, तमस हो गया, ये सभी आपके अंधकार के ही पर्यायवाची हैं। अगला प्रश्न आपके सामने है, जिस यहाँ पे पूछा क्या गया है आपका, जिस समास का पद अव्यय तथा जिस समास का पहला पद अव्यय तथा प्रधान हो उसे क्या कहा जाता है। यहाँ पे समास होगा, तो जिस समास का पहला पद अव्यय तथा प्रधान हो उसे हम अव्ययी भाव समास कहते हैं, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे सी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा, अव्ययी भाव समास। तो आप इसे याद कर लीजिएगा। जैसे एग्जाम्पल है प्रतिधन दिन, प्रतिधन आपका दिन हो जाएगा, या किस समास का एग्जाम्पल है, तो ये आपका अव्ययी भाव समास का एग्जाम्पल है, तो इसे आप याद कर लीजिएगा। इसके बाद पय धन द, इसका जो होता है संधि हो जाएगा पयोद। तो इसमें आपको बताना है कि पयोद में कौन सी संधि है। तो पयोद में जो है यह आपका विसर्ग संधि का एग्जाम्पल, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है, यह आपका विसर्ग संधि का एग्जाम्पल है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, विसर्ग संधि आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, शुद्ध वर्तनी का इसमें से आपको चयन करना है कि इसमें से शुद्ध वर्तनी आपकी कौन सी है। तो दिए गए ऑप्शंस में से आपका ज्योत्सना जो है शुद्ध रूप से किस प्रकार लिखा है, तो ऑप्शन आपका जो यहाँ पे बी वाला दिया गया है <clears throat> इस प्रकार से जो आपका ज्योत्सना है ये आपका सही लिखाता है, तो इसे आप नोट डाउन कर लीजिएगा, एग्जाम में आपसे शुद्ध वर्तनी भी पूछी जाएगी। तो ऑप्शन बी वाला जो ज्योत्सना है आपका बिल्कुल सही लिखा गया है। और प्रतिनिधि शब्द में कौन सा उपसर्ग जुड़ा हुआ आपसे पूछा जा रहा है, तो प्रतिनिधि शब्द में आपका प्रति उपसर्ग जुड़ा हुआ है, तो ऑप्शन आपका यहाँ पे प्रति वाला यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है, प्रति आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला शब्द, अगला प्रश्न आपके सामने है। इसके अलावा प्रति से कौन कौन से आपके उपसर्ग बने हैं इन्हें भी देख लेते हैं। तो प्रति से प्रतिकूल हो जाएगा, प्रतिलक्षण हो जाएगा, प्रत्यक्ष हो जाएगा, तो इसे आप ध्यान से याद कर लीजिएगा। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, और निम्नलिखित में से आपको बहुवचन की पहचान करने की इसमें से बहुवचन कौन सा है। तो इसमें से तिनके जो है बहुवचन <clears throat> शब्द है, तो आप इसे याद कर लीजिएगा, तिनके जो है आपका बहुवचन शब्द है और इनका जो एक वचन हो जाएगा तिनका, तो इसे आप याद कर लीजिएगा, तिनका इसका एक वचन हो जाएगा। निम्न शब्दों में से किसका प्रयोग पुल्लिंग में होता है? <clears throat> तो इसमें से जो आपका, तो इसमें से आपका जो हाथ, इसमें से आपका जो पुल्लिंग के लिए कौन सा शब्द इस्तेमाल लाया जाएगा, तो इसमें से आपका, तो इसमें से किस शब्द का प्रयोग जो है <clears throat> पुल्लिंग में होता है? तो इसमें से जो आपका हाथ है इसका प्रयोग जो है आपका पुल्लिंग में होता है, यानी कि ऑप्शन आपका जो सी है यहाँ पे बिल्कुल सही है। जो हाथ है इसका प्रयोग आपका पुल्लिंग में होता है, जबकि ताकत हो गया और कावेरी हो गया, अमानत हो गया, ये सभी आपके स्त्रीलिंग के शब्द हैं। तो इसमें से हाथ आपका पुल्लिंग है, तो ऑप्शन आपका जो यहाँ पे सी है बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न आपके सामने है, और कच्छ का यहाँ पे अनेकार्थी शब्द कौन सा नहीं आपसे पूछा गया है। तो कच्छ का कच्चा जो है अनेकार्थी शब्द नहीं होगा, यानी कि ऑप्शन आपका जो डी है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। वहीं कच्छ का अनेकार्थी शब्दों में आपका बाल हो जाएगा, झुंड हो जाएगा, बादल हो जाएगा, पपड़ी हो जाएगा, ये सभी आपके कच्छ के अनेकार्थी शब्द हैं, परंतु कच्चा जो है या कच्चा जो है कच्छ का अनेकार्थी शब्द नहीं है। तो ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही है। मोहन ने पढ़ा है, इस वाक्य में संदिग्ध, इस मतलब इस वाक्य का जो है संदिग्ध भूतकाल क्या होगा आपसे पूछा जा रहा है, यानी कि इस वाक्य को आपको संदिग्ध भूतकाल में आपको पढ़ना है। तो इसका हो जाएगा संदिग्ध भूतकाल में क्या हो जाएगा, तो यह वाक्य ही जो है आपका संदिग्ध भूतकाल है। यहाँ पे यह जो वाक्य है मोहन ने पढ़ा है, इसका जो संदिग्ध <clears throat> भूतकाल वाला क्या हो जाएगा राइट आंसर, तो यहाँ पे पढ़ा होगा हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। मोहन ने पढ़ा होगा जो है संदिग्ध भूतकाल हो जाएगा। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, भूलना नहीं है। संदिग्ध भूतकाल में क्या होता है, तो संदिग्ध भूतकाल में जो है भूतकाल में कार्य पूरा हुआ था कि नहीं, यह संदिग्ध बना रहता है। तो इसके बारे में आप याद रखिएगा तथा इस, इस <clears throat> वाक्य का जो है संदिग्ध हो जाएगा मोहन ने पढ़ा होगा, यानी कि ऑप्शन सी आपका बिल्कुल सही है। इसके बाद और निम्नलिखित में से कौन सा अमावस्या का विलोम है, इसमें से आपको बताना है कि जो अमावस्या है इसका विलोम आपको बताना है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है, डायरेक्टली आपसे एग्जाम में प्रश्न पूछा जा सकता है। तो अमावस्या का विलोम आपका क्या हो जाएगा, अमावस्या का विलोम आपका हो जाएगा पूर्णिमा, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा पूर्णिमा, ऑप्शन आपका बी यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही है। अब व्याकरण के ज्ञाता के लिए एक शब्द क्या इस्तेमाल में लाया जाएगा, तो व्याकरण के ज्ञाता के लिए एक शब्द आपका हो जाएगा वैयाकरण, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। व्याकरण के ज्ञाता के लिए जो है वैयाकरण जो है इस्तेमाल में लाया जाएगा, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है, वैयाकरण। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, और निम्नलिखित में से किसकी वर्तनी अशुद्ध है। आपको अशुद्ध वर्तनी की पहचान करनी है कि इसमें से जो सभी वर्तनियाँ दी गई हैं किसकी वर्तनी आपकी अशुद्ध है, उसको आपको बताना है।
तो इसमें से आपकी अशुद्ध वर्तनी हो जाएगी राहुल सांकृत्यायन वाली अशुद्ध है, और बाकी आपका मैथिली शरण गुप्त हो गया, कौशल्या हो गया, मेघनाद हो गया, ये सभी आपके शुद्ध लिखे गए, लेकिन ऑप्शन ए वाला जो है आपका यहाँ पे गलत लिखा गया है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे गलत दिया गया, तो इसका शुद्ध रूप क्या हो जाएगा? तो यहाँ पे संस्कृत की जगह हो जाएगा आपका सांकृत्य होता है, इस प्रकार से लिखा है इनका पुराना सही नाम सांक्री होता है। क्या होता है? तो सांकृत्यायन होता है, सांकृत्यायन इस प्रकार से ये आपका शुद्ध होता है। तो आपका जो ऑप्शन ए वाला है ये आपका यहाँ पे सही हो जाएगा। तो सांकृत्यायन इस प्रकार से आपका शुद्ध हो जाएगा, यहाँ पे आधा स नहीं होगा, तो इसे आप याद कर लीजिएगा। यहाँ पे पर्यंक का तद्भव पूछा गया है, क्या हो जाएगा? तो पर्यंक का आपका तद्भव क्या होने वाला है यहाँ पे? तो पर्यंक का आपका जो तद्भव आपका हो जाएगा पलंग हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन आपका जो यहाँ पे डी दिया गया है, ऑप्शन डी आप याद कर लीजिएगा, पलंग आपका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन आपका यहाँ पे सॉरी सी वाला जो हो जाएगा आपका पलंग वाला, यहाँ पे पलंग इस प्रकार से आपका जो है शुद्ध हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो डी है पर्यंक का आपका तद्भव हो जाएगा पलंग, ऑप्शन सी। आज के सेशन का लास्ट प्रश्न आपके सामने है, श्रृंगार का तद्भव आपको बताना है क्या होगा। तो श्रृंगार का तद्भव आपका हो जाएगा सिंगार, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। जो सिंगार है यह आपका क्या हो जाएगा, एकदम तद्भव शब्द हो जाएगा किसका, श्रृंगार का। श्रृंगार आपका तत्सम शब्द है और इसका तद्भव क्या हो जाएगा, तो सिंगार हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे जो दिया गया है वह बिल्कुल ही सही जवाब है। तो इसके बारे में आप याद कर लीजिएगा, सिंगार आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार से आज का जो प्रैक्टिस सेट नंबर आपका चौदह है उसको हमने कंप्लीट कर लिया है। आई होप यह सीरीज आपको पसंद आएगी। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.